हेलो एवरीवन, सभी को मेरा राम राम। आज की मेरी रेसिपी है रसमलाई की। तो ये रसमलाई मैंने बहुत ही यूनिक तरीके से बनाई है। अगर आप लास्ट तक जुड़े रहेंगे तो ज़रूर आपको एक एक टिप्स और ट्रिक्स के साथ ऐसी कॉटन सॉफ्ट रसमलाई बनाने के की सीक्रेट टिप्स और ट्रिक्स मिल जाएगी। तो इस तरीके से अगर आपको रसमलाई बनानी है तो प्लीज़ लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखिएगा। मैंने यहाँ पर दो litre दूध फाड़ा नहीं है, दूध फट गया था तो मैंने इसकी रसमलाई बना ली है। हमारे यहाँ शास्त्रों में ऐसा है कि दूध फाड़ते नहीं हैं, तो जब मैं वेट कर रही थी अगर दूध फट जाएगा तो रसमलाई की वीडियो ज़रूर शेयर करूँगी। किसी का कमेंट आया था कि आप रसमलाई ज़रूर शेयर कीजिए, तो बस रसमलाई मैं आज शेयर कर रही हूँ। तो छेना मैंने पानी से अच्छे से धो लिया है, उसके बाद एक कॉटन कपड़े में हम अच्छे से स्क्वीज़ कर लेंगे। तो एज़ पर पर अकॉर्डिंग उस तरीके का छेना नहीं है। अगर आप ताज़े दूध में vinegar डाल दें या नींबू डाल दें तो एक अलग तरीके का छेना फटकर अलग होता है, लेकिन ये थोड़ा सा टाइट हो गया था। तो अगर आपके पास छेना ऐसा है जो बहुत टाइट हो गया है तो उसका आज मैं एक सोल्यूशन बताऊंगी। मैंने यहाँ पर थोड़े से इलायची के दाने और दो चम्मच गर्म दूध में केसर के धागे डाल दिए हैं। तो इलायची के दाने अलग कर लीजिए और छिलके अलग कर लीजिए, दोनों का यूज़ हम अलग-अलग करेंगे। तो इस तरीके से एक बर्तन लीजिए, उसमें एक कप चीनी लीजिए, एक कटोरी मान लीजिए और एक दो कप पानी इसमें डालिए, दो कप से ज़्यादा ही कम नहीं। इस तरीके से छिलके जो हमारे इलायची के थे वो आप चाशनी में डाल दीजिए और चाशनी पकने के लिए मीडियम आंच पर रख दीजिए। बाकी की तैयारियां भी अभी साथ-साथ ही करेंगे, स्पॉन्ज बनाने से पहले ही हम सारी तैयारियां कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर आधा litre दूध का यूज़ किया है। पैन में मीडियम आंच पर आप दूध चढ़ा दीजिए। थोड़े से पिस्ता और थोड़े से काजुओं की भी ज़रूरत पड़ेगी, वो भी ले लीजिए और अच्छे से चॉप कर लीजिए। नहीं है कुछ भी डाल सकते हैं आप, कोई भी नट्स डाल सकते हैं। इस तरीके से उबलने के लिए छोड़ दीजिए, चाशनी अलग पकेगी और दूध का जो हमें रस बनाना है रसमलाई का वो अलग। तो जो इलायची के छिलके थे वो मैंने चाशनी में डाल दिया और इलायची के दाने कूट कर मैंने यहाँ पर दूध में डाल दिया, saffron milk डाल दिया, चीनी डाल दिया। अच्छे से अब इसे पकने देंगे। बहुत गाढ़ा नहीं करना है, इसका टेक्सचर बहुत गाढ़ा नहीं होता, बस पक के स्वाद अच्छा आ जाए, बस यही। अब ये जो छेना है इसे हम सॉफ्ट करेंगे, तो इसके लिए थोड़ा सा हमें दूध चाहिए, दो से तीन चम्मच दूध। और इस तरीके से जो आपकी कलाई है उसी से रगड़ते हुए इस तरीके से आप एक बड़े बर्तन में लेकर अच्छे से रगड़ कर इसको थोड़ा थोड़ा दूध मिलाते हुए थोड़ा सा सॉफ्ट कर लीजिए। बस 10 से 5 मिनट इसको थोड़ा सा आपको मलना है, उसके बाद मैं आगे एक और ट्रिक बताती हूँ। इस तरीके से दूध उबल जाए आपका, चीनी मिला दीजिए। चीनी एज पर टेस्ट अकॉर्डिंग कम ज़्यादा, क्योंकि चाशनी में हमारा स्पॉन्ज पकेगा तो वो भी मीठा ही होगा, तो कम ही मीठा इसको करिए, तभी आपकी जो रसमलाई है वो परफेक्ट मीठी होगी। अब क्या करेंगे, इसे हम ब्लेंडर जार में डालेंगे। तो यही है मेरा सीक्रेट टिप कि आप ब्लेंडर जार में डालकर अच्छे से इसे जब आप ब्लेंड कर लेंगे तो एकदम सॉफ्ट सा मुलायम सा डो बन जाता है। इसमें हम एक टेबल स्पून, बड़ा टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर डालेंगे। कॉर्नफ्लोर डाल दिया। उसके बाद अगर आपका मिक्सर ठीक से चलता है तो ठीक, नहीं तो थोड़ा सा दूध डालकर इसे अच्छे से ग्राइंड करिए और एक बर्तन में निकाल लीजिए। तो ये हमारा दूध पक गया था, इसे हम साइड में रख देंगे। इसके बाद उसी बर्तन में वापस से सारा छेना हम निकाल लेंगे और हाथ पे ऐसे टेक्सचर छोटा छोटा या बड़ा बड़ा जैसे भी आपको जिस भी साइज़ का बनाना हो आप बना लीजिए। तो मैंने यहाँ पर थोड़ी सी मीडियम साइज़ का ही टिक्कियाँ बना बना कर रेडी कर ली थी। इस तरीके से आप भी बनाकर रेडी कर लीजिए। तो मैं साइज़ का देख रही थी कि बड़ा मतलब पकने के बाद भी साइज़ थोड़ा बड़ा हो जाता है, तो इस तरीके से आप इसका थोड़ा सा डेढ़ गुना बढ़ जाता है, मतलब जितना है उसे थोड़ा सा और ये फूल जाता है और सॉफ्ट और स्पॉन्जी हो जाता है। तो आप उसी अकॉर्डिंग आप बनाकर रेडी कर लीजिए। उसके बाद चाशनी में मीडियम आंच पे जब चाशनी पक रही हो, ना तो बहुत हाई फ्लेम होना चाहिए और ना ही बहुत लो फ्लेम होना चाहिए, ये आप ध्यान दीजिएगा। और ये जो टिक्कियाँ हैं ये सारी स्पॉन्ज हमारे एकदम अच्छे से बड़े से बर्तन में आप पकाइए तो ज़्यादा अच्छा है। मेरा देखिए किस तरीके से आपस में ऊपर नीचे ओवरलैप हो गया है, तो ये गलती आप मत करिएगा। तो इस तरीके से हमारी लगभग 10 से 20 मिनट इसे हमें पकाना है, जिससे कि थोड़ा सा सख्त हो जाए पककर इस तरीके से। तो बस अब क्या करना है, इसे हमें दूध में डाल देना है। थोड़ा सा चाशनी स्क्वीज़ कर दीजिएगा जिससे कि ये दूध का रस भी सोख लें। तो इस तरीके से आपको सारे ही टिक्कियाँ डाल देनी है। तो देखिए कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनकर तैयार हुआ है इस तरीके से। कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बस आपको क्या करना है, अगर आपसे गूँथा नहीं जाता है तो बस आप ब्लेंडर जार की हेल्प लीजिए और अच्छे से गूँथ लीजिए, थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर और थोड़ा सा दूध डालकर बस। तो इस तरीके से थोड़ा सा पिस्ता के साथ सजा लीजिए और सर्व करिए। ठंडा ठंडा बहुत ही अच्छा, बहुत टेस्टी रसमलाई बनकर तैयार होगी इस तरीके से। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और तब तक के लिए बाय बाय।